हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि बैंकिंग एग्जाम्स में इंग्लिश क्वेश्चंस को सॉल्व करने की सही अप्रोच क्या है, राइट अप्रोच क्या है। सही अप्रोच से मेरा मतलब है कि इस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करना कि आपका टाइम कम से कम वेस्ट हो और उसमें एक्यूरेसी ज़्यादा से ज़्यादा आ पाए और उसमें आप हाई स्कोर कर सकें। आपको केवल सेक्शनल और ओवरऑल कट ऑफ के बारे में नहीं सोचना है, आपको अच्छा स्कोर करने के बारे में, हाई स्कोर करने के बारे में सोचना है। तो क्या आपकी अप्रोच होनी चाहिए, ये इस वीडियो क्लास में मैं आपको बताऊंगा। देखिए, दो तीन चीज़ें हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं इंग्लिश सेक्शन में। एक तो आपकी रीडिंग स्किल्स काफ़ी अच्छी होनी चाहिए और रीडिंग स्किल अच्छी करने के लिए आपको फास्ट रीडिंग की हैबिट डेवलप करनी होगी। चाहे आप कोई सा भी न्यूज़पेपर पढ़ें, चाहे आप द हिंदू पढ़ें या इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ें, लेकिन आपको फास्ट रीडिंग करना है और रीडिंग विथ कॉम्प्रिहेंशन करना है। इन चीज़ों को आपको अप्लाई करना है। डेफिनेटली आपकी वोकेबलरी भी काफ़ी मैटर करती है, आपकी वोकेबलरी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। लेकिन वोकेबलरी कौन सी आपकी अच्छी होनी चाहिए? जो कोर वर्ड्स हैं, जो जो हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड्स हैं, उनकी आपको नॉलेज होनी चाहिए, आपकी रीडिंग स्किल अच्छी होनी चाहिए और आपको लॉजिकल रीजनिंग को इंग्लिश क्वेश्चंस में अप्लाई करना आना चाहिए। ये तीन चीज़ें यदि आप अप्लाई करते हैं तो इंग्लिश सेक्शन में आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में मैं बताऊंगा कि किस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, किस तरीके से कीवर्ड को पिक करते हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और इस तरीके से आपको डायरेक्शंस देखने को मिलेंगे सभी बैंकिंग एग्जाम्स में और इन इन डायरेक्शंस को आपको जरूर जरूर पढ़ना है, क्योंकि बैंकिंग के जो क्वेश्चंस होते हैं वो पूरी तरीके से अनप्रेडिक्टेबल आते हैं, चाहे वो कोई सा भी सब्जेक्ट हो, मैथ्स हो, रीजनिंग हो, इंग्लिश हो, करंट अफेयर्स हो, इन अनप्रेडिक्टेबल क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे आपको। तो एनालिटिकल अप्रोच तो आपकी होनी ही चाहिए और इन डायरेक्शंस को आपको जरूर पढ़ना है, क्योंकि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, एग्जामिनर आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, ये इन, आपको इन डायरेक्शंस की मदद से ही आ, देखने को मिलेगा या, या इसके थ्रू आप पता कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, बैंकिंग के रियल क्वेश्चंस हैं और इनके थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से राइट अप्रोच आपकी क्या होनी चाहिए। देखिए, जैसे यहाँ से आपने पढ़ा, the ministry of new and renewable energy should consider its move to introduce a on solar tariff. देखिए, टैरिफ यहाँ पर एक कीवर्ड है, टैरिफ एक कीवर्ड है यहाँ पर, और यहाँ पर शुरू में लिखा है its move to introduce a, ठीक है, यहाँ पर इंट्रोड्यूस करने की बात हो रही है, सोलर टैरिफ से उसका रिलेशन है। तो टैरिफ बेसिकली क्या होता है? टैरिफ रेट्स होते हैं, जैसे आप मोबाइल रिचार्ज कराते हैं तो उसके टैरिफ प्लान्स होते हैं, ठीक है। तो टैरिफ प्लान्स से रिलेटेड एक वर्ड यहां पर आपको चाहिए।
देखिए टैरिफ प्लान्स जैसे हम अप्लाई करते हैं कि टेन परसेंट टैरिफ प्लान होगा, कि टेन परसेंट इस पर आपको चार्जेस लगेंगे, फिफ्टीन परसेंट लगेंगे। तो टैरिफ प्लान से रिलेटेड वर्ड इसमें कौन सा है? टैरिफ प्लान को हम क्या कर सकते हैं? टैरिफ प्लान के ऊपर हम अपर लिमिट लगा सकते हैं, और अपर लिमिट का इक्विवेलेंट वर्ड है कैप, उस पर हम एक कैप लगा सकते हैं या अपर लिमिट लगा सकते हैं। तो यहां पर ये दोनों वर्ड्स इसमें आ सकते हैं क्योंकि ये दोनों वर्ड्स टैरिफ से रिलेटेड हैं। तो यहां पर आपका आंसर क्या होगा? यहां पर आपका आंसर होगा एक तो बी होगा और एक होगा डी। इन क्वेश्चंस में क्या करना है, इन क्वेश्चंस में एक सेंटेंस यहां पर दिया है और दो वर्ड्स आपको सूटेबल जो वर्ड्स हैं उनको आपको पिक करना है और उनका जो कॉम्बिनेशन होगा वो आपका आंसर होगा। तो यहां पर आपका आंसर होगा बी डी। अब इस क्वेश्चन में मैंने क्या किया, मैंने इस क्वेश्चन में केवल कीवर्ड को देखा, पूरे पूरे क्वेश्चन को नहीं पढ़ा और कीवर्ड के बेस पे इसका आंसर निकालने की कोशिश की। इसका, इसमें मैंने लॉजिकल रीजनिंग को अप्लाई किया और यही एग्जामिनर आपसे एक्सपेक्ट करता है, क्योंकि बैंकिंग एग्जाम्स में जो क्वेश्चन लिए जाते हैं वो टेक्निकल जो रिपोर्ट्स होती हैं और आपके जो बजट होता है, इकोनॉमिक टाइम्स जो उस पर जो आर्टिकल्स होते हैं उनके बीच में से क्वेश्चंस को निकाला जाता है और क्वेश्चंस बाय नेचर काफ़ी टेक्निकल होते हैं और काफ़ी टफ होते हैं। तो ये जरूरी नहीं है कि उस, उस क्वेश्चन का मीनिंग आप समझ पाएँ, उसका कॉन्टेक्स्ट आप समझ पाएँ, सारे वर्ड्स आपको याद हो, ये जरूरी नहीं है। और एग्जामिनर भी ये एक्सपेक्ट नहीं करता है। आपको केवल लॉजिकल रीजनिंग को अप्लाई करते हुए उन क्वेश्चंस को सही करना है, जैसे यहाँ पर मैंने इसको सॉल्व करके बताया। ठीक है, अब देखिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। It is clear that the regulator is trying to infuse liquidity in bond market but borrowers be given. अब यहाँ पर एक बी गिवन क्या है, बी गिवन देखिए ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, तो यहाँ पर आप क्या, क्या वर्ड लगा सकते हैं इन चारों में से? क्या आप लाइकली लगा सक, लगा सकते हैं? लाइकली तो इज एम आर के बाद आता है, he is likely, it is likely, they are likely. Likely का मतलब होता है प्रोबेबल। उसी तरीके से हार्डली प्रेजेंट सिंपल टेंस में आता है, he hardly goes to temple, इस तरीके से। तो बोरोवर्स के बाद बोरोवर्स हार्डली बी गिवन, इस तरह से आप नहीं बोल सकते। बोरोवर्स लाइकली बी गिवन, आप इस तरह से आप नहीं बोल सकते। अब ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं कि इस तरीके से आप नहीं बोल सकते, क्योंकि ये है रीडिंग हैबिट की वजह से। जब आप रीडिंग करेंगे रेगुलर बेसिस पर तो ये सारी चीजें आपको पता पड़ जाएंगी कि कहां पर कौन सा वर्ड नेचुरली जा सकता है। तो ये है आपकी सही अप्रोच बैंकिंग एग्जाम्स में इंग्लिश के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। अब यहां पर देखिए बी गिवन के बाद आप मस्ट लगा सकते हैं, मस्ट बी गिवन होता है। मस्ट बी गिवन का मतलब है कि ऐसा, ऐसा होना चाहिए। Must be given the options मतलब उनको ऑप्शन दिया जाना चाहिए। और मस्ट का इक्विवेलेंट वर्ड क्या है? मस्ट का इक्विवेलेंट है ऑट टू, यानी ऑट टू भी यहां पर आप लगा सकते हैं। हालांकि ऑट टू जो है ये मोरल ऑब्लिगेशन के लिए यूज होता है, मस्ट जो है ये कंपल्सन के लिए यूज होता है।
लेकिन काफी हद तक मोर और लेस ये इक्विवेलेंट वर्ड है ऑट टू और मस्ट, क्योंकि दोनों ही ये मॉडल है और मॉडल के बाद यहाँ पर मस्ट बी गिवन और ought, ought to be given, ठीक है, ये दोनों ही आ सकते हैं यहाँ पर, यानी ए और सी यहाँ पर आपका सही आंसर है, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा 4। तो मैंने इस क्वेश्चन में क्या किया, मैंने इस क्वेश्चन को पूरा नहीं पढ़ा और केवल कीवर्ड को देखा, ये है आपका कीवर्ड और कीवर्ड के बेस पे इसका आंसर आपने मैंने निकाला। तो इस तरीके से क्वेश्चंस को करना है, ये सही अप्रोच है, ठीक है, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट आपको देखना है, 20 मिनट में 30 क्वेश्चन आपको प्री में करने होते हैं और this is the correct approach, this is the right approach, इस तरीके से आपको करना है। अब देखिए यहाँ पर हम पढ़ते हैं, India has made much progress in improving its on the United Nations Human Development Index. यहाँ पर कीवर्ड क्या है, India has made much much progress, India ने प्रोग्रेस की है इन इंप्रूविंग इट्स, मतलब इंडिया, इंडिया की कोई चीज इंप्रूव हुई है और वो इंप्रूवमेंट में प्रोग्रेस की है। अब यहां पर क्या है, इंडेक्स, तो इंडेक्स में प्रोग्रेस कैसे होती है? इंडेक्स में प्रोग्रेस जब होती है जब उसकी रैंकिंग सुधरती है। इंडेक्स का मतलब क्या है कि उसमें रैंक्स होती हैं अलग-अलग, ठीक है। तो यहां पर रैंकिंग की बात हो रही है और रैंकिंग का इक्विवेलेंट वर्ड चाहिए। रैंकिंग का इक्विवेलेंट वर्ड क्या है, स्कोर हो सकता है और ग्रेड हो सकता है। जैसे एग्जाम्स में ग्रेड्स आते हैं तो वो क्या होती है, रैंकिंग ही तो होती है। स्कोर, स्कोर क्या होता है, रैंकिंग होती है। तो ये दोनों वर्ड्स यहाँ पर बी और सी वर्ड यहाँ पर आ सकते हैं और आपका आंसर होगा थर्ड। देखिए मैंने इस पूरे क्वेश्चन को नहीं पढ़ा और उसके बावजूद भी सही आंसर निकाल के आपको बताया और लॉजिकली इसको प्रूव करके बताया कि क्यों ये ही यहाँ पर सही हो सकते हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है और सभी, अ, सभी सब्जेक्ट्स में, मैथ्स में, रीजनिंग में, इंग्लिश में, करंट अफेयर्स में लॉजिकल रीजनिंग को आपको अप्लाई करना है और एनालिसिस, एनालिसिस करना है सारे क्वेश्चंस का। टेस्ट सीरीज को भी आपको इसी तरीके से करना है। अब देखिए यहां पढ़ते हैं हम, the government and agencies must identify and overcome the socio cultural barriers and taboos that progress. अब देखिए यहां पर कीवर्ड क्या है, बैरियर। यहां पर कीवर्ड है बैरियर और टैबूज। बैरियर और टैबूज क्या करते हैं, barrier and taboos that progress. यहां पर एक कीवर्ड है प्रोग्रेस। बैरियर और टैबूज किस तरीके से रिलेटेड है प्रोग्रेस से। बैरियर का क्या रिलेशन है प्रोग्रेस से। बैरियर प्रोग्रेस को क्या करते हैं, बैरियर प्रोग्रेस को रोकते हैं, बैरियर प्रोग्रेस को रोकते हैं, उसको, उसको हिंडर करते हैं, उसको हैम्पर करते हैं, ठीक है। तो यहां पर हैम्पर और हिंडर ये दोनों वर्ड्स आ सकते हैं और आपका आंसर होगा सी डी।
ठीक है, अब देखिए मैंने इस पूरे क्वेश्चन को नहीं पढ़ा, मुझे नहीं पता कि टैबू का मतलब क्या है, उसके बावजूद भी मैंने इसका सही आंसर निकाल के आपको बताया। ठीक है, तो अब मैं आपको बता देता हूं टैबू क्या होता है। टैबू एक ऐसा, एक ऐसा कस्टम है, एक ऐसा ट्रेडिशन है जिसको सोशली एक्सेप्टेबल नहीं माना जाता। ठीक है, सोशली उस काम को करते हैं तो उस काम को गलत माना जाएगा, उस काम को हम बोलते हैं सोशल टैबूज। तो यहां पर मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, यहां पर मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि आपको रीडिंग हैबिट, आपको, आपको फास्ट रीडिंग हैबिट डेवलप करनी है और लॉजिकल रीजनिंग आपको डेवलप करनी है, और आपको जो कोर वर्ड्स हैं वो सारे आने चाहिए। ठीक है, जो हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड्स हैं, जैसे यहाँ पर एक वर्ड आया टैबू और बैरियर, और यहाँ पर हैम्पर, हिंडर, ये सारे कॉमन वर्ड्स हैं, ये सारे कोर वर्ड्स हैं, तो ये आपको आने चाहिए और ये जब आप रीडिंग करेंगे तो आपको आराम से आ जाएंगे। अब हम यहाँ पर देखते हैं changing such attitude is, attitude को चेंज करने की बात कर, कर रहे हैं कि इस एटीट्यूड को चेंज करना क्या है, इस एटीट्यूड को चेंज करना जरूरी है। तो यहाँ पर एक तो नेसेसरी आ जाएगा और नेसेसरी का इक्विवेलेंट क्या है, कंपलसरी, तो वी और डी यहाँ पर आ जाएंगे। ये थोड़ा सा सरल क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चंस आपको बैंक clerk एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इन क्वेश्चंस में क्या करना है, इन क्वेश्चंस में ये स्पॉटिंग एरर के लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चन है और इन क्वेश्चन में एक सेंटेंस यहाँ पर दिया गया है जिसमें, जिसको पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है। लास्ट पार्ट जो है ये ऑलरेडी करेक्ट है। अब चार पार्ट जो बचे हैं उस चार पार्ट में से तीन पार्ट इनकरेक्ट है और एक पार्ट करेक्ट है। उस, उस एक करेक्ट पार्ट को आपको देखना है। यानी कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन ये निकला कि इस करेक्ट पार्ट के अलावा आपको एक करेक्ट पार्ट और देखना है और वही आपका आंसर है। ठीक है, तो इस तरीके से एनालाइज करना है सारे क्वेश्चंस को। It was alleged that when sanctioning large scale loans to corporates, they were working in collision with a loan arranger firm and had avoided certain guideline. देखिए सर्टेन जो वर्ड है ये अपने साथ प्लूरल नाउन लेता है, certain, certain books, certain people, certain cases. तो सर्टेन गाइडलाइन नहीं होगा, सर्टेन गाइडलाइंस होगा। तो एक तो यहां पर ये गलत हो गया। यहां पर हम लोन्स को सैंक्शन करने की बात कर रहे हैं और लोन को सैंक्शन करने का जो प्रोसेस होता है वो एक ड्यूरेशन होता है, एक ड्यूरेशन की यहां पर बात हो रही है। ड्यूरेशन का मतलब होता है कि over the period of time, not at a fix time but over the period of time. तो इसलिए वैन का प्रयोग करना यहां पर गलत होगा क्योंकि वैन जो होता है वो फिक्स टाइम के लिए आता है। ठीक है, तो इसलिए वैन ना लगाते हुए यहां पर हम लगाएंगे वाइल। इट वॉज अलीज्ड, मतलब ये आरोप लगाया गया था, अलीज का मतलब है आरोप लगाना। इट वॉज अलीज्ड, ये आरोप लगाया गया था that while sanctioning large scale loans to corporates, जब कॉर्पोरेट्स को लोन दिए जा रहे थे, जिस दौरान कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट्स यानी बड़ी-बड़ी कंपनीज को लोन दिए जा रहे थे, दे वर वर्किंग, मतलब वो लोग काम कर रहे थे, इन कॉलिजन नहीं आएगा क्योंकि कॉलिजन का मतलब होता है दो चीजों का आपस में टकरा जाना।
ठीक है, कोलाइड, जैसे हम बोलते हैं कोलाइड हो गई, दो कारें कोलाइड हो गई, कॉलिजन, आमने सामने की जो टक्कर या भिड़ंत होती है उसको हम बोलते हैं कॉलिजन। लेकिन यहां पर आ सकता है C O double L U S I O N, collusion, जिसका मतलब होता है एग्रीमेंट, कॉल्यूजन यहां पर आ सकता है। अब देखिए इसमें it was alleged that when, इसमें ये गलत हो गया, लार्ज स्केल लोन ये सही है, इसमें ये गलत हो गया क्योंकि कॉल्यूजन वर्ड गलत है, और इसमें ये गाइडलाइन वर्ड गलत है, यानी इसमें आपका सेकंड जो है ये सही है। फिफ्थ पार्ट के अलावा सेकंड जो है ये सही है और यही इसका आंसर है। तो ये है आपकी सही अप्रोच। अब देखिए इसमें हम देखते हैं with redemption pressure continuing to effect, to के बाद क्या आता है, टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हम लगाते हैं। इफेक्ट क्या है, वर्ब नहीं है, इसका सही फॉर्म होता है अफेक्ट, इफेक्ट नाउन है तो ये गलत हो गया। The industry it seems that fund houses are, fund houses, देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस की इसमें बात हो रही है तो इसलिए हम टर्न नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे turning, turning to product like capital production funds to lure investor and to ensure that they, they state नहीं होगा, दे स्टेट तो ये पास्ट में चला जाएगा, यहां प्रेजेंट टेंस की बात कर रहे हैं इसलिए दे स्टे इन्वेस्टेड। तो अब हम देखते हैं कौन सा पार्ट सही है, ठीक है। With redemption pressure continuing to affect, ये गलत हो गया। The industry it seems that fund houses are turning, ये गलत हो गया। To products like capital production funds to lure investor, ये सही है। And to ensure that they stay invested, ये भी गलत हो गया। यानी इसमें थर्ड इसमें सही है आपका, ठीक है। अब देखिए यहां पर मैं पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ रहा हूं, यहां पर मैं इस सेंटेंस का मीनिंग नहीं बता रहा हूं, यहां पर मैं केवल लॉजिकल रीजनिंग को अप्लाई करके ये एनालाइज कर रहा हूं कि कौन सा पार्ट सही है ग्रामेटिकली और कंटेक्चुअली। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। हालांकि मैं डिटेल में आपको प्री के मेंस के सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा इस वीडियो कोर्स में, लेकिन यहाँ पर मैं केवल एक अप्रोच बताने की कोशिश कर रहा हूँ, आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए बैंकिंग एग्जाम्स में, वो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आई होप कि you are understanding this explanation. अब देखिए यहाँ देखते हैं, the RBI has a lot of balancing to do among liquidity and inflation. जब भी ये वर्ड आया करे ना अमंग और बिटवीन, आप हमेशा देखा करो कि यहाँ पर दो नाउन है या दो से ज़्यादा नाउन है। अगर दो नाउन है यहाँ पर तो फिर अमंग क्यों आएगा, फिर तो बिटवीन आएगा, तो ये गलत हो गया, ठीक है। एडिटिव, ऐड हम करते हैं किसी चीज को तो उसके बाद हम क्या लगाते हैं, it it was added to, additive के बाद यहां पर टू आएगा, ठीक है। गिव द फैक्ट नहीं होता, गिव इन द फैक्ट होता है। गिव इन द फैक्ट का मतलब होता है इस चीज को मानते हुए, इस चीज को कंसीडर करते हुए, तो ये गलत हो गया।
Due to domestic spending and rising global, fourth part I think इसमें सही है। The RBI has a lot of balancing to do, इसमें आएगा between liquidity and inflation as a CRR cut is addictive to additive to sorry give the fact that inflation continue unabated, given the fact होगा, ये भी गलत हो गया। Due to domestic spending and rising global, ये सही है इसमें, इसमें आपका फोर पार्ट, फोर्थ पार्ट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Over the next seven to eight years the brand staple food, staple food क्या होता है? स्टेपल फूड जो रूटीनली जिसको हम यूज करते हैं, कंज्यूम करते हैं, जैसे जैसे चावल है, राइस है, वो पूरे वर्ल्ड की फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन राइस खाती है, तो पूरे वर्ल्ड का जो स्टेपल फूड हुआ वो हुआ राइस, ठीक है। The brand staple food industry, brand क्यों होगा यहाँ पर? Branded, branded staple food industry, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं बैंकिंग एग्जाम में। ये होगा branded staple foods industry, are नहीं होगा यहाँ पर, इज एक्सपेक्टेड टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, शो होगा। इसमें फर्स्ट पार्ट सही है आपका, इसमें आपका फर्स्ट पार्ट सही है, फर्स्ट आंसर होगा इसमें। बाकी पार्ट्स में क्या क्या गलती है ये मैंने बता दिया आपको। इसमें ब्रांडेड होगा, इसमें इंडस्ट्री इज होगा, इसमें टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। तो इस तरीके से यहाँ पर ये जो पार्ट है ये आपका ग्रामेटिकली करेक्ट है इसमें। इस क्वेश्चन को देखते हैं। It is reported that now for for first time नहीं होता, फॉर द फर्स्ट टाइम होता है, तो ये इसमें गलत हो गया। China's banking regulatory commission has called on banks to urgently offer special financing supporting नहीं होता, सपोर्ट होता है। To the agriculture sector, to the to the face of नहीं होता, इन द फेस ऑफ होता है, मतलब किसी चीज के सामने, ठीक है। तो ये इसमें गलती हो गई। अब यहाँ से देख लेते हैं, it is reported that now for the first time होता है, जो ये गलत हो गया। China's banking regulation commission has called on bank, ये सही है आई थिंक इसमें। To urgently offer special financing support, ये गलत हो गया। The agriculture sector to the in the face of होता है, ये गलत हो गया। इसमें आपका second part has called on bank, second part सही है इसमें। Commission has called on banks, ठीक है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। मैंने यहाँ पर केवल एक आइडिया दिया है कि बैंकिंग एग्जाम्स में इंग्लिश के क्वेश्चंस को क्या क्या कैसे सॉल्व करना है और क्या आपका माइंडसेट होना चाहिए। बाकी और सारे क्वेश्चंस प्री के लिए, मेंस के लिए काफ़ी टफ क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगा और सेम strategy आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप कम से कम टाइम में पूरी एक्यूरेसी के साथ इन क्वेश्चंस को आप कर सकते हैं। कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हैं तो यहाँ पर आप दे सकते हैं। इसमें इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.